मैं आपका बहुत बहुत अबार वेक्ट करता हूँ साथ में मननिय मंत्री मंसुक माडविया जी को ये महत्वपूर्ण बिल लाने के लिए मैं बहुत बहुत अभिनान दिन भी देता हूँ ये जो बिल है ये बिल के पहलू काफी सारे लोगों ने चर्चाय वगेरा की एक महदय ने तो बताया कि काफी लंबे टाइम से पड़ा हुआ बिल अब क्यों लाए और लाए तो इतना लेट क्यों लाए पर आपने उन्होंने महशूस नहीं किया कि ये जब पंजाब के अंदर महली के अंदर 1998 के अंदर जब इसका स्थापना की गई थी और उस टाइम और उसके बीच के टाइम जो 2014 से मान्यप नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई तब से अब तक का हमारे साथी मित्र ने बताया कि चिकित्सा हो रोड हो या कोई भी आप चीज बताए कि जिसके अंदर हमारी सरकार काम करने के लिए ततपरियर ना हो और जिस तरह देश के अंदर अभी जो वैश्विक माहमारी जो आई है जो कोरोना की माहमारी जो चल रही है वो अगर बूतकाल के अंदर लास्ट में पिछले सालों के अंदर सोचे समझे कि उस ताइम के अंदर अगर ये भीमारी आई हो थी तो हमें शायद ही मैं हमारे यहां पे स्वास्त मंत्री बान्या मंसुक मांडेविया जी बैठे है मुझे आज भी याद है कि जब मंत्री बने और मैं शुक कामना देने के लिए जा रहा था तो जब उनके मिलने गया तब उन्होंने मुझे एक बात बता ही मतलब बात हो रही थी कि हमारे तब तब करीब 40-45 लाख लोगों को वैक्शिन लगा होगा वो सोच रहा थी कि मुझे 100 अबाउट जाना है और वो भी नवेंबर के अंदर ही जाना है तो इतना कौशल कोई सरकार में और किसी के अंदर है तो भारतिय जंता पार्टी की सरकार और नरेजर मोधी जी की सरकार में है और जीस तरह जां जां जीस तरह जां जां भी और यह जो बील लाए हुआ है यह बील के अंदर क्या है हम medical college तो बहुत सारी बनाते हैं पर इसके अंदर pharmaceutical दोनों को combine करने की बात है जिसमें जो है कि medical के जो student आते छात्रा आते जो बच्चे होते हैं वो या तो दूर से मलब फोरेंज से जो दवाई आती है वो ज़्यादातर यूज हम लोग करते थे इसकी जगह आज भारत के अंदर बनने जा रही है उसके अंदर हम लोग यह कह सकते हैं कि हमें नया सजेशन दे सकते हैं इसके अंदर हम नए नए सजेशन दे के इसको किस तरह इ परेंद्र मोदी जी की अगवाई में हम आगे और भी बढ़ने वाले हैं और जीस तरह अलग-अलग नए तमिलनाडू, चतिसगर्ड, महाराष्ट, राजेस्तान और कर्णारक राजियों के अंदर भी नए नए इंस्टुटिट बनने वाले हैं और उसके अंदर भी नए रिस जर्च भी होगे और हमारे जो बच्चे जो नए नए रिसर्च करके नए नए दवाईया और खूद भी फार्मसुटिकल की जिस तरह विश्व के अंदर जो मांगे हम लोग आर्यू विदिक में तो आगे थे पर आने वाले वक्त के अंदर यह हम आगे होने वाले हैं और ज 200-500-1000 रुपय के अंदर मिलती है और जिस तरह लोग डरा के रखते थे कि यह बड़ी फैक्टरी की आतो विदेश की दवाईया आप यूज कीजिए इसकी जगह आज लोकल लोकल टू वकल की जो मान्य प्रदान मंतरी जी की जो सोच है उसको आगे बढ़ा रहे हैं और इसी अच्छे रिसर्च करेंगे नई सोच के साथ कुछ नया इनोवेशन करेंगे जिस तरह हमारा ये कोईट की महामारी के अंदर हमें जो तकलीप पड़ी और जिस तरह ये वैक्षिन बना रहे हैं के अंदर जो बाहर से पहले ऐसा सोचा जाता था कि बाहर से विदेश से लाए के उस तरह का ये भील लाया गया है मैं मानिय स्वास्त मंत्री मंसुग माडविया जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं साथ मैं इसका सपोर्ट करता हूं धन्यवाद जहिन वंदे मात्रम